अचका हमारा नएा डिजाइन यह है यह इस तरह से फ्रेंट से दिखता है और बैक साइट से इस तरह से देखने में लगता है तो चलिए इस डिजाइन को बनाना हम शुरू करते हैं इस पर मैंने टू टू के जो है फोर फो की जो है मल्टीपल यूज के हैं इसमें फर्स्ट जो है सीधी बनेगी पूरी की पूरी सीधी रो इसमें पहली रो बनेगी आप इस डिजाइन को किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसको यूज कर सकते हैं पहली रो पूरी सीधी और आप इसमें फूर के मल्टीपल यूज करोगे नेक्स्ट पैक साइड से उल्टी रो एक सीधी और एक उल्टी रो हमने इसमें बनानी है और इस तरह से हम इसमें पांच रो जो है एक उल्टी एक सीधी एक उल्टा और एक सीधा एक दो तीन चाब पांच इस तरह से बुल लेंगे फिर एक फंदा उतारेंगे दूसरा फंदा बुल लेंगे दो फंदे बुल लेंगे फिर एक ये तीन फंदे एक तो तीन चार चौथे फंदे से हम धागा लेंगे बैक साइट से इस तरह से और इसको हम फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे पहला फंदा उल्टा बुना फिर हम दूसर फंदा उल्टा बुनेंगे फिर सेम वही से जहाँसमने पहले एक फंदा निकाला सेम वही से हम फंदा निकालेंगे इस तरह से फिर एक, दो तीन तीन फंदे बुल लेंगे फिर दहां कब हम पीछे को रखेंगे फिर एक और फंदा हम यहां से निकालेंगे सीम वहीं से निकालेंगे जहां से पहले निकाला इसको हम इस तरह से ले लेंगे इस तरह से तीन तीन बार लेना है फिर आगे की तीन फंदे एक दो तीन चार चौथे फंदे से हमने दो तीन चार चौथे फंदे से हमने एक फंदा उठाना है फिर दागा आगे करेंगे एक दो तीन फंदे बुलनेंगे फिर वहीं से जो तीसरा फंदा है उसके चौथे फंदे मैंसे एक और फंदा निकारना है फिर एक दो तीन तीन फंदे बुलनेंगे फिर दागा पीछे करेंगे फिर से हम वहीं से एक बार और फंदा निकालेंगे इस तरह से फिर यहां पर हम फिर से जो है तीसरे फंदे के एक दो तीन एक दो तीन चार चौथे फंदे से हम फिर से दागा निकालेंगे इस तरह से आप देख सकते हैं फिर दागा आगे करेंगे एक दो दो फंदे बुलनेंगे सीधी सिंपल फिर अगें दागा नीचे से एक फंदा खेंचा फिर तीन फंदे तीन फंदे दागा पीछे को रखेंगे फिर एक और फंदा निकालेंगे अब बीच में पहले दो फंदे बुनेंगे लास्ट में तीन फंदे डो फंदे बुनेंगे इस तरह से दिलाई देता है बैक साइड की रो हो दो फंदे जो हमने उल्टे बुने थे इनको उसीधा बुनेंगे अब जो यह फंदे हैं इनको हम दो करके बुनेंगे इस तरह से दो फंदे बुने इस तरह से यह दो फंदे बुने, एक सिंगल फंदा बुना, फिर इन दोनों को इस तरह से साथ में बुनना है, इस तरह से लिया, और फिर इस को इस तरह से बुना, दो फंदे साथ में बुने, फिर एक फंदा सिंपल सीधा बुना, फिर दो फंदे इन दोनों को इकठे बुना, इस तरह से, फिर अगें दो फंदों को साथ में बुना, एक सिंपल सीधा बुना, फिर इन दोनों फंदों को इस तरह से घुमा करके, दो का एक बनाया फिर एक फंदा सीधा फिर इन दो को भी रच्ठा बनेंगे फिर अगें सेम वही रिपीट होता जाएगा इसमें इसमें पहले दो फंदो का इस तरह से दो फंदो का एक बनाएंगे फिर एक नॉर्मल सीधा फंदा बनेंगे फिर इन दोनों फंदो को इस तरह से लेंगे फिर दो का इन दो फंदो का एक करेंगे फिर सिंपल बनेंगे फिर इन दोनों फंदो का एक करेंगे फिर येतीन फंदे जो है Safari को हम सीधा बनेंगे है इस तरह से हमारा डिजन कंप्लीट रोगा और यही रिपीट होता जाएगा इसके बाद हम इस साइड से तो हम उल्टी रो पूरी बुनेंगे उल्टी साइड से उल्टी रो बुननी है और सीधी साइड से सीधी रो बुननी है नेकस्ट गजाइड से सीधी रो इसी तैह से हम पांच रो बुननेंगे और सीधी है फूर यह थे मुननेंगे पेड़ा पंद हम दालेंगे दो पंद सीधी फिर आगे के जो तीन अगे जुदर इक दो तीन एक दो तीन, चार, चौथे फंदे में हम बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, चौथा फंदा बुनना, इसमें से दागा निकालेंगे, एक, फिर दागा आगे करेंगे, दो फंदे बुनेंगे, और सेम वहीं से दागा निकाला, एक, दो, यह फंदे जो है, वो उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, लागा पीछे किया, सेम वहीं से, एक फंदा निकाला, इस तरह से, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, चौथे फंदे में से, एक, दो, तीन, चार, लास्ट के फंदे से, एक, फिर दो फंदे उल्टे, एक, दो, फिर दागा पीछे किया, फिर अगें, एक, एक फंदा निकालना फिर लास्ट के एक दो तीन फिर दागा पीछे गरेंगे फिर सेम वहीं से फंदा निकालेंगे एक सीधा फंदा बुना एक दो तीन और एक चार चौथे फंदे से जो लास्ट पर हमने फंदा बुना था वहां पर दागा डाल करके दो फंदे उल्टे एक दो फिर सेम उसी जगह पर डाला सीधा फंदा निकाला फिर दागा आगे करके एक दो तीन फिर दागा पीछे किया एक फंदा निकाला इस तरह से लास्ट के दो उल्टे एक दो इसी तरह से यह डिजाइन जो है रिपीट होता जाएगा बैक साइड से सेम वैसा ही बनेगा दूसरा दो का एक करेंगे एक फंदा नॉर्मल सीधा फिर दो का एक इंगुष्टा से ट्विस्ट करेंगे दो का एक फिर एक नॉर्मल सीधा फंदा फिर दो का एक फिर से रिपीट करना है दो फंदो का एक फिर नॉर्मल सीधा फिर दो को इस तरह से लेकर के दो का एक एक नॉर्मल फिर दो का एक त्र फिर दो का एक फिर एक नॉर्मल्मल सीधा फिर दो का एक नॉर्मल सीधा फिर दो का एक fuss a टीन फंदे जो है लास्ट के सीधे बनेंगे ऊर इसी तरह से ये पूरा ढ़िज़ैन रीपीट होता जाएगा कर दो कर दो कर